अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम एक कॉमिक पढ़ने जा रहे हैं और ये देखने जा रहे हैं कि उस कॉमिक में क्या है, how comic is different than the other genres of literature. और हमें कॉमिक पढ़ने के बाद ये भी पता चलेगा कि कॉमिक का स्ट्रक्चर जो है उसमें टेक्स्ट कितना बड़ा है। ये एक बहुत ही मशहूर कॉमिक है जिसको हम आज दोनों मिल के पढ़ेंगे, स्टडी करेंगे और इसकी बहुत सी सीरीज़ अवेलेबल है और ये बच्चों के लिए बहुत ही अप्रोप्रिएट है। कॉमिक का नाम है Smile and it is written by Raina. So let's see कि ये कॉमिक क्या है। आज जैसे कि हम जानते हैं कि Comics में डायलॉग्स बहुत कम होते हैं, रिटन टेक्स्ट बहुत कम होता है, ज़्यादा जो इसके अंदर फोकस होता है वो पिक्टोग्राफी का होता है, पिक्चर्स का होता है। तो देखते हैं कि वो कैसा होता है। सो, हमारे पास सबसे पहला पेज आ गया। इस पूरे पेज पे आपको सिर्फ एक टेक्स्ट नज़र आ रहा है जिसका नाम है the title smile. So now come to the next page और हम इस नेक्स्ट पेज को जब देखेंगे तो हमें अंदाज़ा होगा कि इसके ऊपर कोई भी टेक्स्ट अवेलेबल नहीं है। लेकिन what we need to discuss with our students और चिल्ड्रन जिनके साथ हम ये Comics पढ़ रहे हैं। फॉर एग्जांपल, ये कहाँ का सीन है? आ, क्या आपने कभी इस किस्म के खंबे देखे? क्या ख्याल है ये किस चीज़ के खंबे हो सकते हैं? आ, ये जो पीछे सीन बना हुआ है ये किस किस्म का सिटी है? क्या इसके पीछे दरिया है या समुंदर है? आ, दोनों में क्या डिफरेंस हो सकता है? ये शहर किस किस्म का शहर होगा? आपके ख्याल में ये कहाँ पे होगा? आ, दूसरा टाइटल पेज आ जाता है। इसको देख के लगता है कि हाँ, it is actually a big city. और क्यों? क्योंकि इसमें बिल्डिंग्स हैं बहुत बड़ी बड़ी और इसके अंदर एक पुल भी है जो कनेक्ट कर रहा है एक जगह से दूसरी जगह को। So maybe it's a New York City और कैलिफोर्निया। हमें ये तो अंदाज़ा हो रहा है कि ये शहर जो है हमारे मुल्क का नहीं है। और ये लोग हाईवे से गुजर रहे हैं और हाईवे में गाड़ियाँ जा रही हैं। तो इसका मतलब ये है कि इस कॉमिक के अंदर कुछ करेक्टर्स हैं जो गाड़ी में बैठ के कहीं जा रहे हैं। तो देखें ये कहाँ जा रहे हैं। सो, इसको देखने के बाद कुछ अंदाज़ा होता है कि ये कहाँ जा रहे हैं? नहीं, इसको देख के सिर्फ एक अंदाज़ा होता है कि इसके अंदर चार कैरेक्टर्स हैं। ऐसे लग रहा है कि जिसमें एक मदर है और तीन बच्चे हैं और they are going somewhere but actually I don't know कि where. So this is the first scene with dialogues and dialogue bubble. सबसे पहले एक बच्ची है, वो बैठी हुई है और उसको कहीं से आवाज़ आती है, क्या? स्माइल। सो वो बच्ची स्माइल करती है जिसमें उसके पूरे दांत नज़र आते हैं और उसकी साथ ही तस्वीर खींच ली जाती है। एंड she been surprised कि ये तस्वीर क्यों खींची गई। नेक्स्ट बबल में आ, क्या चीज़ सामने आ रही है?
नेक्स्ट बबल में हमें ये पता चलता है कि बेसिकली वो एक डेंटिस्ट के पास गई हुई है अपनी फैमिली के साथ और वो उसको देख रहे हैं कि उसके दांतों की शेप क्या है, क्या उसे ब्रेसेस लगनी चाहिए या नहीं लगनी चाहिए। तो something is written in a bubble, आप ये कॉमिक खुद पढ़ के देखिएगा कि उस बबल में क्या लिखा हुआ है। नीचे हमें नज़र आता है कि फिर उस बच्ची को डेंटिस्ट जो है वो डेंटिस्ट अपने स्टूल के ऊपर लिटाता है और उसके दांतों को देखता है और वो उससे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन करता है ताकि वो बच्ची डरे ना। लाइक क्वेश्चन करता है, so you are in sixth grade, where do you go to school? और बच्ची क्योंकि उसका मुंह खुला हुआ है तो अजीब सी आवाज़ में बताती है कि मैं यहाँ जाती हूँ। सो वेरी नेचुरल सीन, हमने ये बहुत देखा हुआ है, जो जो डेंटिस्ट के पास गया है या किसी के साथ गया है आ, उसके लिए ये बहुत ही कॉमन सीन है। अब फिर वो बच्ची डेंटिस्ट के कमरे से बाहर निकल के अपनी मदर को डरते हुए कहती है कि मेरे दांत तो बिल्कुल ठीक हैं, और उसकी मदर समझाती है कि नहीं, तुम्हारे दांत ठीक नहीं हैं, दे नीड ब्रेसेस। अब सो अदर कॉमन सीन, जहाँ बहन भाई होते हैं डेफिनेटली वहाँ पे छेड़छाड़ तो होती है। तो you can see in the last scene comic के अंदर कि you gonna be a metal mouth. हम्म, ये छोटे बहन भाई हैं जिसको छेड़ रहे हैं जब उनको पता चला है कि अब इसको ब्रेसेस लगने जा रहे हैं, और मदर उन्हें चुप कराने की कोशिश कर रही है। सो कॉमन, ये सब चीज़ें हमने एक्सपीरियंस की हुई हैं। पर आप ये देख रहे हैं कि पूरी पिक्टोग्राफी में, पूरे कॉमिक में सीन ज़्यादा हैं और पिक्चर बहुत एलेबोरेट है। इट इज़ एब्सोल्युटली क्लियर। इस पिक्चर के अंदर आप उस बच्ची की शक्ल देख सकते हैं, एक्सप्रेशन देख सकते हैं, और डेंटिस्ट के पास जाते हुए बच्चों के जो एक्सप्रेशन होते हैं दे आर सो कॉमन, चाहे वो डायलॉग में लिखे हैं या नहीं लिखे हुए। So then she actually went to the school, जहाँ वो अपनी क्लास फेलोज़ को बताती है कि uh, मुझे ब्रेसेस लगने वाली हैं, और एक उसकी क्लास फेलो जिसकी ऑलरेडी ब्रेसेस लगी हुई हैं वो उसे बताती है कि जब तुम्हारी ब्रेसेस लग जाएंगी तो तुम क्या क्या चीज़ें च्यू नहीं कर पाओगी, लाइक तुम पॉपकॉर्न च्यू नहीं कर पाओगी, तुम एप्पल्स च्यू नहीं कर पाओगी, कैरेट्स, गम्स, टॉफ़ी। और सडनली वो सोचती है कि क्या मैं अपने नाखून भी नहीं खा पाऊंगी। So common. This is a very interesting of interesting example of comic, जो कि हमारे बच्चों की एवरीडे प्रॉब्लम्स, उनकी लाइफ, उनके इनकाउंटर से कितनी मैच होती है, और बच्चे फ्यू डायलॉग्स में तस्वीरों को देख के एब्सोल्युटली समझ जाते हैं कि क्या होने जा रहा है और क्या सीन चल रहा है।